subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकन ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके।
नमस्कार, आदाब, प्रणाम, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त अमित और दोस्तों आज मैं लेके आया आपके सामने प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि जेपीएससी और जेएसएससी में पूछी गई है दोस्तों। तो आप लोग इसको ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक share subscribe करें और आप हमारे प्रीवियस वीडियोस भी देख सकते हैं, उससे आपकी काफ़ी तैयारी हो जाएगी जो कि एमसीक्यूज़ बताई गई है ट्राइब्स ऑफ इंडिया को लेके, फ्रीडम फाइटर्स ऑफ झारखंड को लेके, ट्राइब्स ऑफ झारखंड को लेके और भी काफ़ी सारे national parks ऑफ इंडिया को लेके दोस्तों, उससे काफ़ी आपकी तैयारी हो जाएगी। तो आप लोग हमारे प्रीवियस वीडियो देखें और ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए हम बढ़ते हमारे पहले क्वेश्चन की ओर। और एक बात बोलना चाहता हूँ, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताएं और आप भी ये वीडियो हमारे एक प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। अगर आप झारखंड की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर देखें। तो हम बढ़ते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है आपकी where are the coal reserve of India highly concentrated. JPSC 2003 में पूछी गई है। तो कोल रिजर्व जो कि इंडिया की वो कहाँ सबसे ज़्यादा हाईली कंसनट्रेटेड है, तो वो है आपकी ऑप्शन देख लेते हैं, Son valley, B Mahanadi valley, Damodar valley या डी गोदावरी वैली। तो इसका सही ऑप्शन है वो है आपका दामोदर वैली। तो दामोदर वैली हम लोग इसको डिटेल में देखेंगे ताकि आपको एक क्वेश्चन से बहुत सारी चीज़ों का पता चले और आप बहुत सारे क्वेश्चन का हल कर पाएँ, ताकि आपका टाइम भी बर्बाद ना हो और एक क्वेश्चन से काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। तो ये दोस्तों स्टार्ट की गई थी दामोदर घाटी परियोजना, ये यहाँ पे दामोदर नदी पे है। ये स्टार्ट की गई थी 1948 में। ये जिसको बोलते हैं दामोदर वैली कॉरपोरेशन, ये 1948 में स्थापित की गई थी। और झारखंड और बंगाल की आप लोग नोट करते जाए कॉपी में, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा। ये झारखंड एवं पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है और इसमें टोटल 8 बांध, बड़े बांध आते हैं इस परियोजना के अंतर्गत और 1200 मेगावाट की बिजली उत्पादन करती है ये। और 8 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की जाती है इस परियोजना से, 8 लाख हेक्टेयर में। तो इतना, इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है। और ये जो परियोजना है ये बोकारो और चंद्रपुरा यहाँ पे है, स्थित है। और यह दामोदर नदी जो फ्लो करती है यह बोकारो और चंद्रपुरा से होकर फ्लो करती है दोस्तों। तो हम और देख लेते हैं ये कि दामोदर की बात की गई है तो दामोदर की और इन्फॉर्मेशन देखिए, इसकी अफवाह क्षेत्र। तो अफवाह क्षेत्र जो इसकी है वो थोड़ी मैं इसको छोटी कर लेता हूँ। इसकी अफवाह क्षेत्र दोस्तों 12,800 वर्ग किलोमीटर पे ये अफवाह क्षेत्र है। और ये इसकी मुहाना जो है हुगली नदी पे है, है और झारखंड की सबसे लंबी और बड़ी नदी में आती है। और इन और इसे बंगाल का शोक भी कहा जाता है।
और ये दोस्तों नदी जो दामोदर है ये टोरी लातेहार का इसका उद्गम स्थल है, छोटा नागपुर पठार से टोरी लातेहार से निकलती है। इसे देवनद, देवनदी भी कह के भी जाना जाता है और बंगाल का शोक भी बोला जाता है। तो ये इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है। तो हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की ओर। Which of the following rivers have almost the same point of origin? तो इसको देख लीजिए आप लोग ऑप्शन, ताप्ती, ब्यास, ब्रह्मपुत्रा, गंगा, इंदस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, इंदस। तो इसका सही ऑप्शन है दो, दोस्तों ब्रह्मपुत्रा और इंदस। तो हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Minimum qualifying age to become a member of gram panchayat JPSC 2003 में पूछी गई है, 18, 21, 25 या 30। तो इसके सही ऑप्शन है 18 साल। जिस, जिस, जिस क्वेश्चन में दोस्तों मेरे को लगेगी कि बताना ज़रूरी है तो मैं ज़रूर बताऊंगा वहाँ पे। सरदार सरोवर डैम कौन सी नदी पे बिल्ट है? जेपीएससी 2013 में पूछी गई है। ताप्ती, माही, चंबल, नर्मदा। तो इसका सही ऑप्शन है नर्मदा। तो which of the following has been given Bharat Ratna award in January 2019? Atal Bihari Vajpayee, Sachin Tendulkar, C Pranab Mukherjee या डी सी वी रमन। तो इसका सही ऑप्शन है या प्रणब मुखर्जी। तो हम देखते हैं what is the highest civilian gallantry award given by government of India? JPSC 2003 में पूछे, महावीर चक्र, परमवीर चक्र, अशोक चक्र या डी परम शौर्य चक्र। तो इसका सही ऑप्शन है परमवीर चक्र। और इसकी स्थापना, इसकी स्थापना की गई थी 1950 में। तो हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The chief instrument through which, देखिए, chief instrument through which Lord Dalhousie implemented his policy of annexation was the JSSC LDC 2005 पूछी गई है। तो लॉर्ड डलहौजी द्वारा एनेक्सेशन की जो पॉलिसी थी वो कौन सी ट्रीटी या लैब किस, किसके द्वारा चलाई गई थी? तो पहला ऑप्शन है treaty of Indian, doctrine of lapse, modernising of Indian society या ट्रीटी ऑफ परपेचुअल फ्रेंडशिप। तो इसका सही ऑप्शन है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को ही बड़ा बोला जाता है हड़प नीति। हड़प नीति मत, कहने का मतलब दोस्तों कि अगर किसी राजा या किसी के अभी जो है उनकी अगर संतान ना हो तो उसकी जो ज़मीन है वो हड़प ली जाती है, तो उसी को कहा जाता है हड़प नीति। तो हम बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। Ojapali is the famous dance 2005 में पूछी गई, पूछी गई है, of which state? Bihar, Maharashtra, Orissa, Assam. तो इसका सही ऑप्शन दोस्तों डी ऑप्शन असम। तो अब असम की बात की जाए तो असम की कैपिटल है आपकी दिसपुर और इसकी जो गवर्नर है वो है जगदीश मुखी। और इसकी आप लोग ये सब नोट करते जाइएगा। और इसके जो चीफ मिनिस्टर है वो है सर्बानंद सोनोवाल। और यहाँ पे बहुत जो नदी बहती है वो है आपकी ब्रह्मपुत्र नदी बहती है। और यहाँ की जो बोला जाए तो सबसे बड़ी आइलैंड भी लोकेटेड है एक माजुली आइलैंड, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी पे ही बनी हुई है। और यहाँ पे काजीरंगा national parks भी है। और इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है दोस्तों जो कि पूछी जाती है ज़्यादातर।
तो हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की ओर। Bodo language is spoken in which state? JPSC 2013 में पूछेंगे मिजोरम, तमिलनाडु, असम, अरुणाचल प्रदेश। तो इसके सही ऑप्शन है असम है। तो बताया वहाँ पहले असम की information. The highest civilian award of India JCC 2005 में पूछी गई। Arjun award, Bharat Ratna award, C Padmashri, D Ashoka Chakra. तो इसका सही ऑप्शन है वो है Bharat Ratna, highest civilian award है दोस्तों। The capital of Mughal empire was shifted from Agra to Delhi by Jahangir, Aurangzeb, Humayun, Shahjahan. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी शाहजहां। उन्हीं इन्होंने ही शिफ्ट किया था आगरा से दिल्ली अपना ये जो कैपिटल है, इन्होंने ही शिफ्ट किया था दोस्तों। अब बिहू जो है कहाँ के डांस फेस्टिवल है? जेसीसी 2016 में कोई बताने वाली बात है नहीं, सारे कोई को पता होगा, आसाम है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे बताएं कि झारखंड की कौन सी लोक नृत्य है, कमेंट करके बताएं दोस्तों। इससे क्या होगा कि आपकी भी प्रैक्टिस होगी और जब तक आप खोजोगे नहीं तब तक आपको पता नहीं चलेगी। हॉलैंड की करेंसी क्या है दोस्तों? येन है दो जेपीएससी 2010 में। तो ये एक दो तीन पॉइंट है जो आपको देखने के लिए काफ़ी फोकस करनी पड़ेगी, जैसे कि नृत्य हो गई, पार्क्स हो गई, नदियाँ हो गई, इससे काफ़ी क्वेश्चन बन रही है। तो आप लोग ये तीन टॉपिक को ज़रूर देखें, इससे काफ़ी क्वेश्चन बनेंगे और आप स्कोर, स्कोर कर सकते हैं। तो पहला हमारा ऑप्शन है येन, डॉलर, यूरो, ड्यूच मार्क। तो इसका सही ऑप्शन है सी यूरो। तो और कदमबरी किसके द्वारा लिखी गई? कदमबरी दोस्तों ये जो पीएससी 2005 में पूछी गई है। आप लोग किताब के बारे में भी ज़रूर देखिए, झारखंड के जितने भी कवि है, कवि है और जितने भी राइटर हैं उनके बारे में ज़रूर पढ़े दोस्तों। Rabindranath Tagore, Ramdev, Bana Bhatt, none of this. तो इसका सही ऑप्शन है बाना भट्ट। तो बाना भट्ट जो थे वो हर्षवर्धना के कोर्ट पोएट थे दोस्तों। तो अब देखते हैं जेपीएससी 2010 में पूछी गई है the monetary unit of Bangladesh, rupee, taka, pound या डॉलर। तो इसको अब सब कोई को पता होगी, टाका इसका सही है। The district famous for stone, stone और बीड़ी मेकिंग के लिए कौन से डिस्ट्रिक्ट फेमस है? जेपीएससी 2006 में पूछी गई है। A Lohardaga, B Chatra, C Pakur या डी कोडरमा। तो आप लोग बताएं इसका सही ऑप्शन क्या है। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओगे इसका सही आंसर। और Jharkhand has 26% of Indian reserve, कौन सी? Coal, copper ore, iron ore, bauxite. JCC 2016 में पूछेगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग नोट करते जाते हो। इसकी जो सही ऑप्शन है वो है आयरन ओर, और ये सिंहभूम जिले में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है और 26% आयरन ओर इंडिया की है। अरुणा मिश्रा क्या है ये पूछी गई है, तो आर्चर, बॉक्सर, वेट लिफ्टर या डी हॉकी। तो इसके सही ऑप्शन है बॉक्सर। आप लोग याद रखें, बहुत कोई मिस्टेक कर देते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये बॉक्सर सही है इसका।
टाना भगत मूवमेंट कब स्टार्ट हुई? जेपीएससी 2016 तो 1914 में स्टार्ट हुई है। टाना भगत आंदोलन जो स्टार्ट हुई, वो 1914 में स्टार्ट हुई दोस्तों। तो ये काफ़ी टाना भगत आंदोलन से काफ़ी क्वेश्चन भी बनती है। और टाना भगत आंदोलन जो है, इस इन्हीं टाना भगत आंदोलन जो है दोस्तों, आंदोलन जो है दोस्तों, ये आंदोलन का प्रारंभ जतरा भगत के द्वारा किया गया था, टाना भगत का आंदोलन। और ये इस आंदोलन के प्रारंभ में कुकुम धर्म आंदोलन के नाम से जाना गया था, जो कि कुड़ुख या उरांव जनजाति का मूल धर्म होता है। और ये दोस्तों टाना भगतों ने कांग्रेस के 1922 अधिवेशन में गया में भी भाग लिया था। आप लोग ध्यान जरूर याद रखिएगा ये पॉइंट। और यह विशुद्ध गांधी विधि तरीके से लड़ा गया पहला आदिवासी अहिंसक आंदोलन था दोस्तों ये। तो इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी रहेगी दोस्तों। इस आंदोलन को बिरसा मुंडा के आंदोलन का विस्तार भी माना जाता है। तो दोस्तों ये कब हुई थी? 1914 में। आप लोग याद रखिएगा, डेट भी याद रखिएगा। और किसने प्रारंभ किया था? जतरा भगत ने अप्रैल 1914 में प्रारंभ किया था। तो दोस्तों आज की इन्फॉर्मेशन इतनी रही, और जितने भी क्वेश्चन हैं आप लोग देखें और पूरा वीडियो देखें और कमेंट सेक्शन पे बताएं अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेश्चन हो। तो दोस्तों धन्यवाद।